हम देखते हैं वो थाउजेंड फीट पॉइजनस सेंटीपेड चुमो के ऊपर अटैक करता है, जो कि देखते चुमो कह रहा होता है जियाओ है तुम इस अटैक को आसानी से थंडर फेरी के अटैक से रोक सकते हो, तो इसलिए सेंटीपेड को मारने की कोशिश करो। और मुझे तुम तुम्हारे पास इस सेंटीपेड को क्रॉस करके उस थ्री आई ब्लड बीस्ट को मारने का एक अपॉर्चुनिटी है, तो जाओ वही करो। इसी के साथ दोनों ही अपने काम पे लग जाते हैं, जहाँ पे जियाओ उस सेंटीपेड से निपटता है और दूसरी तरफ मोजे से पार करते हुए उस थ्री आई ब्लड बीस्ट के ऊपर अटैक करता है। और इसी के साथ कुछ समय बाद वो दोनों उन दोनों को मार डालते हैं। ये सब देखते ही यांग जेंग काफी ज्यादा होता है, वो मन मन कह रहा होता है ऐसा कैसे हो सकता है, मोजे कुछ सालों के अंदर ही काफी ज्यादा स्ट्रांग हो चुका है, इससे बचना काफी ज्यादा मुश्किल है। चुमे उसे कह रहा होता है मैंने पहले कहा था यांग फैमिली के सभी लोग मरने वाले हैं। तो यांग फेंग चिल्लाते हुए कह रहा होता है धत्तेरी की तुम ऐसा नहीं कर सकते। हम देखते हैं वहाँ पे एक बंदा उन्हीं की तरफ आ रहा होता है और ये और कोई नहीं बल्कि यांग फैमिली का यांग लेंगचेंग होता है। तभी वो वहाँ पे थ्री आई ब्लड बीस्ट को छुपे हुए देखता है और वो वहाँ पे चले जाता है और वो देखता है कि वहाँ पे यांग है अपने पैर को लेते हुए छुप रहा होता है। ये देखते वो कह रहा होता है क्या इन पर मेंटल स्पिरिट अटैक हुआ है, आखिर ये लोग क्या कर रहे हैं। और ये कहते ही वो एक को ठीक कर देता है और उसे कह रहा होता है आखिर यहाँ पे तुम अकेले क्यों हो, यांग झेंग वो कहाँ पे है। तो ये कह रहा होता है हे भगवान वो, वो उस कमीने चू फैमिली का बच्चा चूमियो से लड़ रहा है। ये सुनते लैंग सेंग उसे बहुत ही जोर से किक मारता है और कहता है चलो अब आगे बढ़ो, उस चू फैमिली का कमीना वो मरने वाला है। इसी के साथ वो दोनों चुमो की ओर जाने लगते हैं, जहाँ पे कह रहा होता है लॉर्ड यांग उस तरफ देखो, और वो दोनों देखते हैं कि यांग झेंग डरते डरते वहाँ से भाग रहा होता है और वो यांग लेंग को देखते हुए कह रहा होता है यांग लेंग आप तो ठीक टाइम पे आए हैं, वो कमीना चुमो वो उस जंगल में मेरा पीछा कर रहा है, जल्दी से मेरी मदद करो और उसे मार डालो। जो कि सुनते यांग लेंग चुमो की तरफ जाने लगता है। तो चुमो से देखते हुए कह रहा होता है धत्तेरी की यहाँ तक कि यांग लेंग भी यहाँ पे पहुंच चुका है, हमें जल्दी यहाँ से भागना होगा। और ये कहते ही वो अपने पेट को लेते हुए वहाँ से दूर भाग रहा होता है। यांग लेंग तभी उस पर अटैक करता है, जो कि देखते चुमियो काफी ज्यादा होता है और वो किसी भी तरह डीमन ट्री को समन करते हुए उसे रोक लेता है और कह रहा होता है सच में ये काफी ज्यादा स्ट्रॉन्ग डिस्ट्रक्टिव पावर थी। डीमन ट्री कॉम्बैट वॉरियर और उसी के साथ इसका सोल आर्मर बहुत ही मुश्किल से ही इसे रोक पाए। हम देखते हैं डीमन ट्री काफी ज्यादा घायल हो चुका होता है। ये देखते हुए यांग लैंग कह रहा होता है वाकई में मैंने ऐसा एक्सेप्ट नहीं किया था, मैंने सोचा था कि तुम मर जाओगे, लेकिन कोई बात नहीं मैं अभी तुम्हें मार डालूंगा। और ये कहते ही वो उसकी तरफ आगे बढ़ता है, जो कि देखते डीमन ट्री उसे रोकने के लिए आगे बढ़ता है और अपने पावर का यूज करते हुए उसे रोकने लगता है, लेकिन यांग लैंग अपने एक ही स्ट्राइक में उसके टुकड़े टुकड़े कर देता है। दूसरी तरफ है ये सब देखते हुए कह रहा होता है ये आदमी ये कमीना अभी तक मरा क्यों नहीं है। तो यांग जिंग कह रहा होता है तुम सिर्फ अपना टाइम बर्बाद कर रहे हो, अगर तुम्हारे पास फायर एट्रीब्यूट वाला सोल पेट नहीं है तो तुम बस उसका पीछा करो। और चुमियो आगे बढ़ते बढ़ते उस कोकून के पास जाकर रुक जाता है, जहाँ पे ये लैंग उसे कह रहा होता है देखते हैं अब तुम आगे कैसे भागोगे। तो चुमियो उसे देखते हुए मुस्कुराने लगता है। ये सब देखते ये जिंग कह रहा होता है क्या तुम फिर से मुस्कुरा रहे हो, तुम्हारी हिम्मत कैसे हुई, अब तुम्हें काफी ज्यादा बदतर मौत दिख जाएगी। तो चुमियो कह रहा होता है अरे तुम्हें क्या लगता है कि मैं यहाँ बिना कुछ लिए भागूंगा, ऐसा बिल्कुल भी नहीं होने वाला। जो कि देखते वो तीनों काफी हैरान होते हैं और वो देखते हैं कि वो जो कोकून उठता है वो टूटने लगता है और उसके अंदर से एक ड्रैगन बाहर निकलता है, जो कि देखते ही वो लोग वहाँ से भागने लगते हैं। बट वो ड्रैगन इतने जोर से दहाड़ता है कि उसकी वजह से वो सभी घायल हो जाते हैं। यांग जिंग कह रहा होता है लॉर्ड यांग लेंग प्लीज मुझे बचाओ। ये कहते हुए यांग लेंग की तरफ देख रहा होता है, लेकिन दूसरी तरफ यांग लेंग वो पूरी तरीके से जख्मी होता है और कह रहा होता है मैंने कभी नहीं सोचा था कि यूनियन का खोया हुआ एशियन सोल पेट यहाँ पे अपीयर होगा। एंड ये ड्रैगन वही गॉड ऑफ इनार्ट्स होता है, एक एशियन सोल पेट जो कि अनडाइंग बैटल इंसेक्ट है, इमॉर्टल हिडन ड्रैगन। और तभी वो चुमियो को देखता है, जो कि देखते चुमियो हैरान होता है और उसे कहता है क्या तुम उन लोगों को मुझ पर छोड़ रहे हो, तो ठीक है। और ये कहते हुए अपने रैपिड फायर का यूज करता है और उन तीनों को मार डालता है। तो वो ड्रैगन उसके पास आता है, तभी उसे कुछ महसूस होता है और वो देखता है कि वहाँ पे एक अजीब सा क्रीचर अपीयर होता है, जो कि देखते चुमियो मन कह रहा होता है ऐसा लगता है कि ये वही तीन साल पहला वाला मिस्टीरियस अनोन क्रीचर है। इसे देख के ऐसा लगता है कि जब एम्परर सियान हिडन ड्रैगन बाहर निकला तो ये मिस्टीरियस क्रीचर ये थोड़ा डर गया। तभी वो हिडन ड्रैगन उस पर जाते हुए अटैक करता है और बस आसमान में बिजली ही बिजली चमक रही होती है, चारों तरफ बस तबाही हो रही होती है। जो कि देखते चुमियो कह रहा होता है मोजे आखिरकार एक दिन ऐसा आएगा जब हम भी उसकी तरह इतने ज्यादा पावरफुल हो जाएंगे, सिर्फ एक ही लहर से पूरी की पूरी अर्थ डूब जाएगी और पूरा आसमान चेंज हो जाएगा। ये देखते मोजी भी काफी ज्यादा खुश होता है। तभी वो जो आसमान होता है वो साफ हो जाता है। चुमियो ये देखते हुए कह रहा होता है क्या ये बैटल खत्म हो चुका है। तभी वो देखता है कि वो जो मिस्टीरियस क्रीचर है वो वहाँ से भागने लगता है एंड वो हिडन ड्रैगन वो नीचे गिरने लगता है। ये देखते चुमियो उसके पास जाता है और कहता है हे लिटिल गाय क्या तुम ठीक हो। तभी वो देखता है कि वो हिडन ड्रैगन छोटा होने लगता है, जो कि देखते वो मॉन्स्टर लैंग्वेज में उससे बात कर रहा होता है और उससे कहता है क्या तुम मुझे छोड़ने के लिए कह रहे हो, क्या कोई तुम्हारी जान के पीछे पड़ा है। तो हिडन ड्रैगन ऊपर उठता है और उसे ड्रैगन एग देता है और उससे कुछ कह रहा होता है, जो कि सुनते ही चुमियो उससे कह रहा होता है क्या तुम ये चाहते हो कि मैं इसके साथ सोल कॉन्टेक्ट करूं और ये स्ट्रांग होने के बाद मेरी रक्षा करेगा। तो वो हिडन ड्रैगन अपने सर को हिलाता है और वहाँ से चले जाता है, जिसे देखते ही चुमियो कह रहा होता है ठीक है मैं इसे प्रोटेक्ट करूंगा। और वो मन मन कह रहा होता है ये लिटिल गाय इतनी ज्यादा जल्दी में क्यों है, ऐसा लगता है कि जरूर कोई पावरफुल चीज होगी जो कि उसका पीछा कर रही है। तभी हमें उस आइलैंड के पास कुछ लोगों को दिखाया जाता है, जिसमें से एक बंदा कह रहा होता है यूनियन के लीडर को रिपोर्ट करते हुए हमने एक एम्पेरियर सियान हिडन ड्रैगन को ट्रेस किया है जो कि नाइटमेयर पैलेस के आसपास ही था, हम वहाँ पे चार्ज कर रहे हैं। एंड ये जो बंदा होता है ये सोल एम्परर तियान थिंग होता है और वो कह रहा होता है एम्परर सियान हिडन ड्रैगन वो यहाँ से अलग हो गया है और वो अपने नेक्स्ट जनरेशन को जन्म देगा, तो जाओ इस आइलैंड में जाओ और उस ड्रैगन एग की तलाश करो। ये कहते हुए अपने साथी को ऑर्डर देता है और वो पास्ट की बातें याद करता है जहाँ पे एम्परर किंग उससे कह रहे होते हैं जब वो एम्परेरियन सियान हिडन ड्रैगन जा रहा होगा तो वो अपने साथ एक बहुत ही ज्यादा इंपॉर्टेंट सोल एग लेकर जाएगा, तो इससे कोई भी फर्क नहीं पड़ता कि इसकी कीमत कितनी हो, जाओ और इसे वापस ढूंढो। ये याद करते वो आगे बढ़ता है और कहता है इस बार तुम मुझसे बच नहीं पाओगे। इसी के साथ वो उस ड्रैगन के पीछे पीछे जा रहा होता है। दूसरी तरफ हम चुमियो को देखते हैं जो कि कह रहा होता है फिलहाल वो ड्रैगन एग चुपचाप मेरे रिंग के अंदर आराम कर रहा है। और ये कहते हैं वो उस खजाने को ढूंढ रहा होता है और कहता है मैंने कभी नहीं सोचा था कि वो लास्ट ट्रेजर यहाँ पर दफनाया जाएगा, लगता है स्ट्राइप्स डीमन टाइगर का यहाँ पे फंसाना वो कोई कॉन्फिडेंस नहीं था।
इसी के साथ वो फिर से वही जगह में आता है, जहाँ पे वो वही एक्स का निशान देखता है और मोजे से गड्ढा खोदने के लिए कहता है, जो कि सुनते मोजेस गड्ढे को खोद देता है और चुमी को वो ट्रेजर मिल जाता है, जो कि देखते ही वो उसे खोलता है और इसके साथ साथ उसमें कई सारी सोल टेक्निक्स होती है, जो कि देखते चुमियो कह रहा होता है एक हाई परफेक्शन की सोल टेक्निक। ये टू एलिमेंट्स सोल टेक्निक के पावर को डिटरमाइन करती है। पहला जो कि नेचुरली सोल मास्टर की एनर्जी और सोल माइन है और दूसरा सोल टेक्निक परफेक्शन रेट है। सोल टेक्निक के अंदर कई सारी complicated and confusing rune word है। यहाँ तक कि सबसे स्ट्रॉन्गेस्ट प्रिंटिंग मास्टर भी सोल टेक्निक की किताब या फिर स्क्रॉल को पूरी तरीके से फोटोकॉपी नहीं कर सकता। Low perfection rate soul technique अभी भी सीखी जा सकती है, लेकिन पावर अभी भी बहुत कम है और इस सोल टेक्निक को ब्लड मैडनेस कहा जाता है। एंड ये जो ब्लड मैडनेस है ये थोड़े टाइम के लिए यूजर के कॉम्बैट एबिलिटी को काफी ज्यादा बढ़ा देती है, जो कि देखते चुमियो कह रहा होता है फाइनली मेरे पास एक अच्छा सोल टेक्निक है। तभी वहाँ पे वो विंग टाइगर पहुंच जाता है, जो कि देखते ही चुमियो काफी ज्यादा खुश होता है और कहता है फाइनली अब जाने का टाइम आ गया है। सीन चेंज होता है, हमें नाइटमेयर सिटी का सीन दिखाया जाता है, जहाँ नाइटमेयर एरेना में लिटिल प्रिंसेस ट्राई आउट को होस्टिंग कर रही होती है। वहाँ पे डुओ चल रहा होता है। हम वहाँ पे झोलू, लिंग और जिया को देखते हैं, जहाँ पे झोलू कह रहा होता है लॉर्ड जिया तुम जिया मिंग के बारे में क्या सोचते हो, वो मेरे सबऑर्डिनेट में टॉप वन एक्सपर्ट है। तो जिया उसे कह रहा होता है तीन मिनट के अंदर जिया मिंग जीत जाएगा। तो झोलू कह रहा होता है ग्रेट, चूंकि लॉर्ड जिया उसके बारे में सोचते हैं तो ये काफी अच्छा होगा। तभी वहाँ का दूसरा बंदा जो कि सुनिंग होता है वो कह रहा होता है नहीं, जिया मिंग का कहना है कि वो कचरा मेरे सबऑर्डिनेट से लड़ते हुए दस मिनट भी नहीं टिकेगा। तो झोलो से कह रहा होता है सुनिंग, भले तुम ब्लू नाइटमेयर पैलेस के लॉर्ड के सबसे बड़े बेटे हो, लेकिन इसका मतलब यह नहीं है कि तुम जीतोगे, तुम जियामिंग से नहीं जीत सकते। तो सुनिंग रैंक फोर का डबल एट्रीब्यूट सोल क्रिस्टल को बेड पर लगाते हुए कह रहा होता है दस मिनट के भीतर ही अगर जियामिंग को मैं हरा नहीं सका तो ये क्रिस्टल तुम्हारा होगा। तो जोलो कह रहा होता है ठीक है, अगर तुम जीतते हो तो तुम क्या चाहते हो। तो सुनिंग कह रहा होता है मुझे तुमसे कुछ भी चीज नहीं चाहिए, मैं सिर्फ ये कहना चाहता हूँ कि वो जियामिंग मेरी आंखों के सामने बस एक कचरा है। और ये कहते ही सुनिंग उस एरेना में कूद जाता है। तो जिया के पास फेंग जियांग आते हुए कह रही होती है लॉर्ड जिया क्या सुनिंग सच में दस मिनट के अंदर जियामिंग को हरा सकता है? तो जिया कह रहा होता है हाँ बिल्कुल, भले ही वो एक घमंडी लड़का है लेकिन उसमें ऐसा करने की एबिलिटी जरूर है। जो कि सुनते ही झोलू बहुत ही ज्यादा होता है और कह रहा होता है नहीं ऐसा नहीं हो सकता। और सुनिंग सिर्फ सात मिनट के अंदर ही जियामिंग को हरा देता है। जिसके बाद सुनिंग चिल्लाते हुए कह रहा होता है लॉर्ड जिया लिटिल प्रिंसेस की ट्राई आउट्स अब खत्म हो सकती है, उस पोजीशन के लिए मुझसे ज्यादा कोई सूटेबल नहीं है। तो जिया उसे कह रहा होता है तुम्हें थोड़ी देर के लिए और इंतजार करना चाहिए। तो सुनिंग कह रहा होता है लेकिन लॉर्ड जिया यहाँ के दूसरे लोग मुझसे मुकाबला बिल्कुल भी नहीं कर पाएंगे, तो हमें इंतजार क्यों करना पड़ेगा। तो जिया कह रहा होता है अगर वो इंसान जिंदा रहा और वापस आ गया तो तुम्हें ये पोजीशन नहीं मिलेगी। सुनिंग हंसते हुए कह रहा होता है क्या आखिर वो कौन है। और तभी वहाँ पे चुमियो आ जाता है और वो वहाँ पे नीचे उतरता है, लेकिन उसके शरीर से काफी ज्यादा बदबू आ रही होती है, जो कि देखते ही सुनिंग अपनी नाक को बंद कर लेता है और कह रहा होता है लॉर्ड जिया अगर तुम मुझे ये पोजीशन नहीं देना चाहते तो बस बोल देते, मैं पीछे हट जाता, लेकिन आपको ऐसे बेकार सी चीज ढूंढने की जरूरत क्यों पड़ी। जो कि देखते जियाओ कह रहा होता है फैंग जियान जाओ से पहले वॉशअप करा के लाओ। ये सुनते सुनी कह रहा होता है लॉर्ड जिया मेरे पास इस आदमी के धीरे धीरे नहाने और संवरने का इंतजार करने का टाइम नहीं है, आखिर आप ऐसा कैसे कर सकते हैं। तो चुमी उसके पास आते हुए कह रहा होता है ये एक फाइट है तो चलो अभी शुरू करते हैं, मैं तुम्हारे खून की वजह से दोबारा नहाना नहीं चाहता। जो कि सुनते ही सोनिंग और भी ज्यादा गुस्सा होता है और कहता है लॉर्ड जिया मैं कभी भी इस फाइट में खुद को रोक नहीं सकता और गलती से कभी भी तुम्हारे सबऑर्डिनेट को मार सकता हूँ। तो जिया हंसते हुए कह रहा होता है ठीक है आजादी महसूस करो, अगर तुम ऐसा कर सकते हो तो फिर करो। ये सुनने के बाद सुनिंग कह रहा होता है ठीक है, और वो चुमी से कह रहा होता है तुम्हें तो प्रार्थना करनी चाहिए कि जिया गुआन जान तुम्हें टाइम पर बचा सके, अगर ऐसा नहीं होता तो तुम यहाँ पर मर भी सकते हो। तभी जिया कह रहा होता है इस कॉम्पिटिशन में सिर्फ एक ही सोल पेट को समन करने की इजाजत है और स्विच करने की इजाजत नहीं है। जो कि सुनते ही चुमी सुनिंग से कह रहा होता है सबसे पहले तुम करो। तो सुनिंग कह रहा होता है क्या तुम ये चाहते हो कि मैं सबसे पहले समन करूं ताकि तुम अपने फायदे के लिए किसी भी सोल पेट को समन कर सको, है ना, लेकिन मेरे पास जो पावर है उसके सामने तुम्हारे सारे के सारे ट्रिक्स यूजलेस है। और ये कहते वो अपने ब्लू नाइटमेयर को समन करता है। ये देखते चुमियो घबरा जाता है और कहता है ये तो बहुत ही ज्यादा स्ट्रॉन्ग ब्लू नाइटमेयर है। इसी के साथ वो निंग को समन करता है, जो कि देखते सोनिंग हंसने लगता है और कह रहा होता है ये कितना ज्यादा बेकार सा सोल पेट है, इसे देख के ऐसा लगता है कि मैं बस तीन मिनट में तुम्हें मार दूंगा। जो कि देखते जो कह रहा होता है जिया ये एक टॉप टैलेंट आईसीआर फेरी है, लेकिन अगर इसके पास कोई भी टॉप टैलेंट है तो भी ये कमांडर रैंक के ब्लू नाइटमेयर के खिलाफ नहीं लड़ सकती, ये जरूर हार जाएगी। तो जिया कह रहा होता है बस रुको और देखो। तभी वो जो ब्लू नाइटमेयर होता है वो निंग के ऊपर अटैक करता है, लेकिन निंग उसके हमले को इजीली काउंटर कर लेता है और वहाँ पे आइस वॉल को क्रिएट कर लेता है। उसी के साथ वो उस व्हाइट नाइटमेयर को फ्रीज कर देता है। ये देखते सोनिंग हंसने लगता है और कह रहा होता है तुम्हारी ये सोचने की हिम्मत कैसे हो सकती है कि तुम लॉन्ग रेंज से हमला करके इस ब्लू नाइटमेयर को मार सकते हो, ऐसा बिल्कुल नहीं है। इसी के साथ उसका ब्लू नाइटमेयर अपना हमला करता है और निंग के अटैक को चूर चूर कर देता है। सोनिंग कह रहा होता है इतनी धीमी एबिलिटी के साथ तुम अभी मारी जाओगी, और वो डेविल फायर वर्लपूल का यूज करता है और निंग पर अटैक करता है, जिसके चपेट में निंग आ जाती है और वो वहाँ से गायब हो जाती है। जो कि देखते ही सोनिंग कह रहा होता है ऐसा लगता है कि एक ही झटके में वो मर चुकी है। तो लॉर्ड जिया विक्टर डिसाइड कीजिए। जो कि सुनते जिया कह रहा होता है क्या ऐसा है, मुझे तो नहीं लगता। तभी हम देखते हैं कि उस आइस वॉल के अंदर निंग होती है। दूसरी तरफ जो कह रहा होता है लॉर्ड जिया ये सब कुछ काफी ज्यादा बोरिंग हो रहा है। तो जिया कह रहा होता है वो सिर्फ एक आइस टाइप एबिलिटी है जिसे आइस मिरर कहा जाता है। इसकी अपीयरेंस बिल्कुल आइस वॉल की तरह लगती है, लेकिन ये उस आइस वॉल से काफी ज्यादा स्मूदर है। बैटल एक्सपीरियंस के बिना भी कई सारे लोग इसे इजीली मिक्स कर सकते हैं। तभी जो देखता है कि वो निंग उस आइस मिरर से बाहर निकलती है। ये देखते ही सभी लोग काफी ज्यादा हैरान होते हैं। सुनिंग कह रहा होता है क्या क्या वो आइस फेरी फेक थी। तभी उसके ऊपर निंग अटैक करती है और नाइटमेयर को फंसा लेती है। उसी के साथ वो उसके पास जाते हुए उसे मार डालती है। जो कि देखते सुनिंग घबरा जाता है। चुमी उसे कह रहा होता है तुम्हारी एबिलिटी और बैटलिंग अवेयरनेस का यूजेस ये बहुत ही ज्यादा बेकार है। अगर लॉर्ड जिया ने ये कहा होता कि किलिंग अलाउ है तो तुम बहुत ही पहले मर चुके होते। जो कि सुनते सुनिंग और भी ज्यादा गुस्सा होता है और वह कहता है अब कहने के लिए कुछ भी नहीं है, तो इसलिए मुझे लेक्चर मत दो, अब तुम मरोगे। और ये कहते ही वो अपने बाकी दोनों बीस्ट को समन करता है। ये देखते लॉर्ड जिया काफी ज्यादा गुस्सा होता है और चुमी की तरफ देखने लगता है, जो कि देखते चुमी मुस्कुराता है और मोजे को समन करते हुए उन बीस्ट पे इविल स्टेयर का अटैक करता है और उन दोनों बीच को डरा देता है। चुमियो उससे कह रहा होता है, मेरी ऑब्सोलेट स्ट्रेंथ के सामने तुम्हारी यूजलेस ट्रिक बेकार है, मैं ये वर्ड्स तुम्हें वापस लौट आ रहा हूँ। तो सोनिंग कह रहा होता है, आखिरकार तुम हो कौन? तो जिया वहाँ पे आते हुए कह रहा होता है, क्या तुम इटरनल ओशन के अंदर उस प्रिजन आइसलैंड के बारे में जानते हो? ये लड़का अठारह साल का उस प्रिजन आइसलैंड का किंग चुमियो है। यहाँ तक कि प्रिजन आइसलैंड में सबसे कम उम्र के राजा होने के लिए इसने मेरा भी रिकॉर्ड तोड़ दिया। तो सुनी कह रहा होता है, क्या ऐसा कैसे पॉसिबल हो सकता है, ये तो सिर्फ अठारह साल का है। तो चुमियो जिया से कह रहा होता है, तीन साल पहले तुमने कहा कि जब मैं उस प्रिजन से बाहर निकलूंगा तो तुम मुझे पूरी तरीके से आजादी दे दोगे। अब जब मैं यहाँ पे लौटा हूँ तो सबसे पहले मैं अपने क्लैन के पास वापस लौटना चाहता हूँ। तो जिया कह रहा होता है, इतनी जल्दी करने की कोई भी जरूरत नहीं है, मैं एक काम करना चाहता हूँ जो कि तुम करोगे, ये उतना ज्यादा मुश्किल नहीं होगा और ना ही ये तुम्हें अपने क्लैन के पास वापस लौटने के लिए रोकेगा। तो चुमियो कह रहा होता है, क्या आखिर वो चीज क्या है? जिया से कह रहा होता है, आज से तुम इस इटरनल ओशियन नाइटमेयर के PRINCE होगे और तुम्हारी जॉब प्रिंसेस जिन रो की पर्सनल स्क्वायर बनना है। जो कि देखते जो काफी ज्यादा होता है और कहता है, मास्टर जिया क्या सच में उसे नाइटमेयर PRINCE का टाइटल दे रहे हैं? ऐसा कैसे हो सकता है? एंड ये जो नाइटमेयर PRINCE का टाइटल है ये नाइटमेयर पैलेस के यंगर जनरेशन को दिया जाने वाला सबसे हाईएस्ट ऑनर है। एट्थ फ्लोर के नीचे का सिटी जो कि नाइटमेयर पैलेस के कंट्रोल में था, अगर किसी के पास नाइटमेयर PRINCE का टाइटल हो तो उसके पास वाई सिटी मास्टर की पावर हो सकती है। और हम देखते हैं कि चुम्बे के सामने वो दोनों लोग झुक जाते हैं और कह रहे होते हैं, हम नाइटमेयर PRINCE के लिए अपनी रिस्पेक्ट पे कर रहे हैं। तो जिया कह रहा होता है, फैंग जियांग जाओ उसे नाइटमेयर पैलेस में ले जाओ। वैसे चुमियो तुम्हारा evil flame six tail demon fox काफी ज्यादा अच्छा है। तो जो फैंग जियांग होती है चुमियो को अपने साथ ले चलती है। ये देखते सुनी कह रहा होता है, चुमियो तुम बस वेट करो, मैं बदला जरूर लूंगा। फैंग जियांग चुमियो को पूरा का पूरा महल दिखाती है और उसे वहाँ के कोने कोने के हिस्से को दिखाती है, जो कि देखते चुमियो के आंखों से आंसू आने लगते हैं और वो कह रहा होता है, बरसों तक खुली हवा में सोने के बाद आज मैं एक आरामदायक कमरे में रह सकता हूँ। फैंग जिया से कह रही होती है, फ्यूचर में अगर लॉर्ड जिया के पास कोई काम हो तो मैं उनके काम को तुम तक पहुँचाने के लिए रहूंगी। और वैसे प्रिंसेस वो अभी नाइटमेयर पैलेस में नहीं है तो तुम अपने फैमिली के पास वापस लौट सकते हो और लॉर्ड जिया के लिए कुछ कर सकते हो। तो चुमियो कह रहा होता है, वैसे वो मुझसे क्या करवाना चाहता है? तो फैंग जिया उसे कहती है, गैंगलो सिटी पहुंचने के बाद कोई तुम्हें ये बता देगा। इसी के साथ यांग फैमिली ने कंट्रोल को फॉलो नहीं किया तो इसलिए तुम उन्हें जाके मार सकते हो, ये तुम्हारे हवाले है। और ये कहते हुए वहाँ से चले जाती है। ये सब देखते चुमियो मन मन कह रहा होता है, ऐसा लगता है कि जैसे जिया गुआंग हान उसका पपेट बनना चाहता है। अगर जिया गुआंग हान को मोशी के कंटिन्यूअस म्यूटेशन के बारे में पता चला तो वो जरूर बिना किसी हिचकिचाहट के एक पल में उसे मुझसे ले लेगा। मुझे जल्दी से जल्दी उसके कंट्रोल से बाहर होना होगा, चाहे कुछ भी हो जाए। तभी वहाँ पे एक बंदा आते हुए कह रहा होता है, नाइटमेयर PRINCE आप अपने इच्छा अनुसार कोई भी दो नौकर चुन सकते हैं। और वहाँ पे कई सारे मेड होती है और वो सभी चुमियो को देखते हुए काफी ज्यादा कंफ्यूज होते हैं क्योंकि चुमियो की हालत काफी ज्यादा खराब होती है। वो सभी मनी मन कह रहे होते हैं, ये नाइटमेयर PRINCE इतनी ज्यादा भयानक क्यों लग रहे हैं? और सभी लोग कह रहे होते हैं, प्लीज हमें मत चुनो। जो कि देखते चुमियो मन मन कह रहा होता है, ऐसा लगता है कि माहौल थोड़ा सा खराब है। तभी उनमें से एक बंदा कह रहा होता है, नाइटमेयर PRINCE मैंने सुना है कि आप हैंगाई से हैं, तो इनमें से एक लड़की भी है जो कि हैंगाई से है, दूसरी तरफ हम तिंग्यू को देखते हैं जो कि मनी मन कह रही होती है, कमीने तुम चुप रहो, तुम ऐसा क्यों बोल रहे हो। दूसरी तरफ चूमियो कह रहा होता है, ठीक है तब मैं उसे चुनूंगा। तो आदमी कहता है और एक बच्चा है जिसे आप चुन सकते हो। तो चूमियो कह रहा होता है मैं उस पीले वाले वाले लड़की को चुनूंगा। और ये कहते हैं वो नहाने के लिए चले जाता है। ये देखते वो दोनों मेड काफी ज्यादा परेशान होते हैं। जहाँ पे वो लड़की कह रही होती है, सिस्टर तिंग्यू हम क्या करें, ओ, उसकी आंखें काफी ज्यादा डरावनी लग रही है, मानो वो हमें पूरा का पूरा निगल जाएगा। तो तुम्हें क्या लगता है कि वो क्या करेगा? तो तिंग्यू कह रही होती है, क्या ये तुम मुझसे पूछ रहे हो, मैं ये भी नहीं जानती, हम सिर्फ आगे बढ़ सकते हैं। तभी चूमी इस दरवाजे को खोलते हुए कह रहा होता है, पहले वाले वाले तुम यहाँ पे आओ। जो कि देखती है वो लड़की रोते रोते आगे बढ़ती है। दूसरी तरफ तिंगू काफी ज्यादा वेट कर रही होती है और वो मन मन कह रही होती है कि इनको इतनी ज्यादा देर क्यों लग रही है, क्या वो कोई जानवर है? तभी अंदर से चिल्लाने की आवाज आती है, जो कि देखते ही तिंग्यू उस दरवाजे को खोलते हुए कह रही होती है, मैं आ गई तुम्हें बचाने के लिए। तभी वो देखती है कि वहाँ पे क्वीन है चुमियो को मरहम लगा रही होती है और कह रही होती है, यंग मास्टर तो काफी ज्यादा हैंडसम है। तभी तिंगू देखती है कि वो और कोई नहीं बल्कि चुमियो है, जो कि देखती है वो उसे गले लगा लेती है और कह रही होती है, चुमियो मैं जानती थी कि तुम जरूर बच निकलोगे। सीन चेंज होता है, हम ब्लू नाइटमेयर पैलेस को देखते हैं जहाँ पे ब्लू नाइटमेयर पैलेस के लॉर्ड कह रहे होते हैं, क्या वो अठारह साल का बच्चा, क्या वो प्रिजन आइसलैंड का बच्चा है? जिया गुआंग हान के सबऑर्डिनेट्स बाकी में काफी ज्यादा पावरफुल है। तो सोनिंग रोते हुए कह रहा होता है, लेकिन डैडी कि क्या आप उसे ऐसे जाने देंगे, उसने मुझे लगभग मार डाला था, मैं तुम्हें रिवेंज लेने के लिए तुम्हारी मदद करूंगा। वैसे भी इस बेकार से लड़के की रेपुटेशन और न्यूज हर जगह फैल चुकी है, तो इसलिए हम उसके साथ खुलेआम खिलवाड़ नहीं कर सकते, लेकिन हम उसका यूज उसे निपटने के लिए कर सकते हैं। सीन चेंज होता है, हम देखते हैं चुमियो कल्टीवेशन कर रहा होता है। तभी वहाँ पे क्वीन है और तिंगू आ रही होती है और कहती है, यंग मास्टर आज हम फिर से आपके लिए बहुत सारे चैलेंज लेटर लेके आए हैं। तो चुमियो इतने सारे चैलेंज लेटर को देखते हुए कह रहा होता है, मुझे लगता है कि मुझे उन्हें अपनी पावर बतानी होगी, नहीं तो लोग मुझे प्रैक्टिस टूल के रूप में यूज करने के लिए ट्राई करते रहेंगे। तो इन सभी में से सबसे स्ट्रॉन्गेस्ट कौन है? तो तिंगू कुछ लेटर को बाहर निकालते हुए कह रही होती है, कैपेबल एबिलिटी वाले पांच लोग हैं, जैसे ग्रीन नाइटमेयर पैलेस के सबसे स्ट्रॉन्गेस्ट स्टूडेंट गुओ जियान, उसके साथ प्रिंस युआन शान जो कि फैंगजियान सिटी का यंग मास्टर है। तो चुमियो कहता है, मेरे पास उनके साथ खेलने का टाइम नहीं है, तो इसलिए उन्हें एक साथ आने के लिए कहो। जो कि देखते दोनों ही काफी ज्यादा खुश होते हैं। तिंगू कह रही होती है, ठीक है जो भी आप कहते हैं मैं वही करती हूँ। दूसरी तरफ चुमियो मनी मन कह रहा होता है, मैंने अपने सारे के सारे पेट्स को पहले ही ट्रेन कर लिया है, अब इसका रिजल्ट देखने का टाइम आ चुका है। सीन चेंज होता है, हमें ब्लू नाइटमेयर पैलेस का सीन दिखाया जाता है, जहाँ पे वहाँ का लॉर्ड काफी ज्यादा गुस्सा होता है और कहता है, क्या उसने पांचों को एक साथ चैलेंज किया है, ऐसा वो कैसे कर सकता है? तो सुनिंग उससे कह रहा होता है, ऐसी सिचुएशन पहले कभी नहीं हुई, वो बच्चा काफी ज्यादा एरोगेंट है। तो उसके डैड कह रहे होते हैं, ये फाइट कब शुरू होगी? तो सुनिंग कहता है, कल मैं उस ग्रीन डीमन पैलेस पर जाऊंगा, लॉर्ड जिया और लॉर्ड लूशान ली वो भी वहाँ पर देखने के लिए आएंगे। तो उसके डैड तियानजी को बुलाते हैं और कहते हैं, तियानजी कल तुम मेरे पीछे आना और हम देखेंगे कि वो कमीना कितना ज्यादा कैपेबल है। तो तियानजी कह रहा होता है, लॉर्ड सू ठीक है। और फिर हम अगले दिन देखते हैं जहाँ पे सभी लोग एरेना में आ जाते हैं। वहाँ पे लीशान ली, ग्रेट नाइटमेयर पैलेस के लॉर्ड और काफी सारे लोग आते हैं, जो कि देखते ही चुमियो कह रहा होता है, आखिर वो सफेद कपड़ों वाला बंदा वो कौन है, मुझे ऐसा लग रहा है कि हर कोई इसका सम्मान कर रहा है। तो क्वीन कह रही होती है, यंग मास्टर वो फेमस लॉर्ड शान ली है और उनकी रैंक एट है, जो कि डीमन प्रिंस एजुकेटर है, जो कि सारे डीमन प्रिंस को कंट्रोल करते हैं और वो इस बैटल के जज भी है। इसी के साथ ये जो मैच होती है ये शुरू हो जाती है।
जहाँ पे वो पांचों के पांचों कॉन्टेस्टेंट चुमो के सामने होते हैं, जहाँ पे एक बंदा बाकी चारों से कह रहा होता है, अगर मैं पहले ही अटैक कर दूं तो तुम चारों का टाइम बर्बाद हो जाएगा, मैं काफी ज्यादा दयालु हूँ तो इसलिए मैं ये चांस तुमको दूंगा। तो वो दूसरा बंदा कह रहा होता है, तुम बस वेट करो, जब मैं चुमियो से छुटकारा पा लूंगा तो मैं तुम्हें मार डालूंगा। और ये जो बंदा होता है ये गो जियान होता है और वो अपने नाइटमेयर को समन करता है और चुमी के ऊपर अटैक करता है, लेकिन निंग उसके हमले को इजीली डॉज करते हुए उस पर हमला करती है, जो कि देखते ही सभी लोग काफी ज्यादा हैरान होते हैं और कह रहे होते हैं, इसकी आइस स्वॉर्ड ने तो एक रेखा बना दी है, ये तो काफी ज्यादा स्ट्रॉन्ग एबिलिटी है। और निंग काफी इजीली उस नाइटमेयर को मार डालती है, जो कि देखती गोजुआन वो सरेंडर तो करता है लेकिन चुमी उसे फ्रीज करके मार डालता है। ये देखते ही सभी लोग काफी ज्यादा हैरान होते हैं। ये देखते हुए ग्रीन नाइटमेयर पैलेस के लॉर्ड कह रहे होते हैं, चुमियो चैलेंज के रूल्स के खिलाफ जाने की तुम्हारी हिम्मत कैसी हुई, तुमने मेरे डिसाइपल को मारने के लिए फ्रीज पॉइजन का यूज किया। तो लूशान ली कह रहा होता है, सोल पैड की स्पीड सोल मास्टर के साथ जुड़ी हुई होती है, तो इसलिए फ्रीज पॉइजन में पूरे बॉडी में फैल जाएगा और तुम्हारे डिसाइपल ने समय रहते इसे रोकने के लिए अपने मेटल सोल का यूज नहीं किया तो ये उसकी प्रॉब्लम है। और चूंकि जिन्होंने चैलेंज भेजा है उन्हें मरने के लिए तैयार होना चाहिए। दूसरी तरफ चुमियो कह रहा होता है, अगर तुम लोग मेरे हाथों से मारा जाने से डरते हो तो बस इस चैलेंज को छोड़ दो, मेरा स्टाइल किसी को माफ करना और जख्मी करके छोड़ देना नहीं है। तो वो चारों काफी ज्यादा घबरा जाते हैं। उसमें से एक बंदा कह रहा होता है, नाइटमेयर पैलेस के रूल पहले से ही नोटिफाई किए बिना चेंज नहीं किया जा सकते, तो ये बदले हुए रूल्स के साथ लड़ाई करना हमें पसंद नहीं है। तो चारों के चारों ऐसा ही कहते हैं और वो चारों ये फाइट करने से इनकार कर रहे होते हैं। तभी तियानजी लूशान ली के पास आता है और उससे कह रहा होता है, लॉर्ड लूशान ली क्या मैं इसे ज्वाइन कर सकता हूँ? तो लूशान ली कह रहा होता है, अगर चुमियो को इससे कोई भी दिक्कत नहीं है तो तुम इसे ज्वाइन कर सकते हो। और इसके साथ ब्लू नाइटमेयर पैलेस के तियानजियाओ उस एरेना में उतर जाता है और तियानजी को देखते हुए सभी लोग काफी ज्यादा खुश हो रहे होते हैं, जो कि देखते ही तिंगु चुमियो से कह रही होती है, वो प्रेजेंट में ब्लू नाइटमेयर पैलेस में सबसे ज्यादा स्ट्रॉन्गेस्ट बंदा है, उसका एक सोल पेट तीन ओपोनेंट को आसानी से हरा सकता है, तो इसलिए यंग मास्टर केयरफुल रहना। तभी वहाँ पे प्रिंसेस जिनरुओ आती है, जो कि देखते ही सभी लोग काफी ज्यादा हैरान होते हैं। वो बहुत ही ज्यादा सुंदर होती है, सभी लोग उसके सामने झुक जाते हैं। हम देखते हैं सू उसे बैठने के लिए जगह देता है, लेकिन वो उसे इग्नोर करते हुए सबसे सामने और बड़ी सीट में बैठ जाती है। लूशान ली प्रिंसेस से कह रहा होता है, सिस्टर जिनरुओ आज आप यहाँ पे किस लिए आई है? तो जिनरुओ कह रही होती है, मैंने सुना है कि मेरा स्क्वायर पांच लोगों के साथ लड़ने जा रहा है। तो लूशांगली कह रहा होता है, हाँ लेकिन पहले चैलेंजर के मारे जाने के बाद बाकी चार ने सरेंडर कर दिया, वो सभी कायर थे और अब चुमियो तियानजी से लड़ने जा रहा है। तो सिस्टर जिनरो तुम्हें क्या लगता है कि कौन जीतेगा? तो जिनरो कह रही होती है, चुमियो वो मेरा स्क्वायर है तो जरूर वही जीतेगा। और इसी के साथ ये फाइट शुरू हो जाती है, जहाँ पे तियानजी अपने दो नाइटमेयर को समन कर लेता है और ये दोनों रैंक फाइव स्टेज सिक्स के ब्लू नाइटमेयर डीमन होते हैं और वो चुमियो पर अटैक करते हैं, जो कि देखते चुमियो निंग और डीमन ट्री को समन करता है। उसी के साथ वो उन दोनों को अलग अलग हो जाने के लिए कहता है, जहाँ पे डीमन ट्री मिट्टी के अंदर घुस जाता है और निंग वो हवा में उड़ने लगता है। ये देखते तियानजी उन पर अटैक करता है, लेकिन वो डीमन ट्री उन पर वार करते हुए उन्हें जकड़ लेता है, बट वो नाइटमेयर भी कम नहीं, वो इसे इजीली तोड़ देते हैं। ये देखते तियानजी कह रहा होता है, ये काफी ज्यादा एनोइंग है, टाइम बर्बाद मत करो, जाओ और चूमियो पर हमला करो। तो वो दोनों नाइटमेयर चूमियो पर हमला करते हैं, जो कि देखते चूमियो सोल टेक्निक वाइंड ग्लाइड को एक्टिवेट करता है, जिसके साथ वो उन दोनों के हमले को डॉज कर लेता है और वो दोनों नाइटमेयर उस जमीन को तोड़ते हुए नीचे जा गिरते हैं। और ये मौका देखते ही निंग उन पर अटैक करती है, जो कि देखते लू शांगली कह रहा होता है ये उतना भी खराब नहीं है, भले चूमियो डिसएडवांटेज में है लेकिन उसने नुकसान को फायदे में बदलने के लिए कॉम्बो का इस्तेमाल किया और इसकी वजह से ब्लू नाइटमेयर डीमन की एनर्जी काफी ज्यादा कम हो चुकी है, जो कि देखते सभी लोग कह रहे होते हैं जैसे कि प्रिजन किंग से एक्सपेक्टेड था, तियानजी को एक भी रास्ता नहीं मिल सका, वो काफी ज्यादा पावरफुल है। दूसरी तरफ ये सब देखते हुए तियानजी काफी ज्यादा गुस्सा हो रहा होता है, वो कहता है धत्तेरी की तुम्हारी हिम्मत कैसे हुई, और इसके साथ वो और एक नाइटमेयर को समन कर लेता है, जो कि देखते ही सभी लोग हैरान होते हैं। वो लोग कह रहे होते हैं क्या तियानजी ने एक और नाइटमेयर को समन कर लिया, जो कि देखते जिनरो मनीमन कह रही होती है चुमियो मुझे अपनी असली ताकत दिखाओ। दूसरी तरफ चुमियो मनीमन कह रहा होता है डीमन ट्री कॉम्बैट वॉरियर ये जल्दी मारा जाएगा, इससे बेहतर ये होगा कि मैं मोजे का यूज करूं। लेकिन रुको, एक इंसान के पास तीन नाइटमेयर डीमन को नर्चर करने के लिए सोल एनर्जी काफी नहीं होगी। इसका मतलब यह है कि तियानजी किसी चीज से अपनी ताकत को उधार ले रहा है और उसे एक्सपोज होने से डर है। दूसरी तरफ जिनरो कह रही होती है चुमियो क्या तुम अपने तीसरे सोल पेट को समन नहीं कर रहे हो? तो जिया कह रहा होता है मुझे याद है, ऐसा लगता है कि उसने एक को खो दिया है। जिनरो कह रही होती है एक प्रिजन किंग आखिर अपने एक सोल पेट को लॉस्ट करने के बाद सर्वाइव कैसे कर सकता है। दूसरी तरफ चुमियो वो ब्लड पर्पल बेर्जर का यूज करता है, जिससे कि मोजे की स्ट्रेंथ काफी ज्यादा बढ़ जाती है और उसकी टेल बहुत ही ज्यादा बड़ी हो जाती है, जो कि देखते ही वो तीनों ब्लू लाइट मेयर एक साथ मिलकर उस पर अटैक करते हैं। एंड इसी के साथ साथ ये जो एपिसोड है वो यहाँ पर खत्म होती है। उम्मीद है तुम लोगों को ये एपिसोड अच्छी लगी होगी और ये सीरीज का लास्ट एपिसोड कल आने वाला है, उसी के साथ ये सीरीज भी यहाँ पे खत्म हो जाएगी। तो कमेंट सेक्शन में बता देना कि मुझे और कौन सी नई सीरीज करनी चाहिए। तो मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।